देश की अग्रणी हाउसिंग फाइनेंस कंपनी HDFC ने अब तक के सबसे बड़े बॉन्ड ऑक्शन के जरिए 25,000 करोड़ रुपए जुटाए हैं। ये पैसा 10 साल के बॉन्ड जारी करके जुटाया गया है। ये पैसा 7.97 फीसद की ऊंची दर पर जुटाया गया। ऊंची दर इसलिए क्योंकि उस वक्त सरकार के 10 साल की बॉन्ड यील्ड 7.34 फीसद थी। जनवरी से दिसंबर के दौरान बॉन्ड मार्केट से जितनी रकम जुटाई गई वो 7.7 फीसद हिस्सेदारी उसमें केवल HDFC की थी। क्यों आपको इस खबर से असर पड़ना चाहिए? ठीक है, HDFC ने जो 25,000 करोड़ की बॉन्ड बाइंग लेकर आई थी, इसमें हम और आप नहीं खरीद सकते, रिटेल इन्वेस्टर नहीं खरीद सकते। लेकिन खरीदता कौन है? खरीदती हैं इंश्योरेंस कंपनियां, खरीदते हैं म्यूचुअल फंड। और हम और आप क्या खरीदते हैं? उन इंश्योरेंस कंपनियों की पॉलिसी, हम म्यूचुअल फंड की स्कीमों में पैसा लगाते हैं। तो कहीं ना कहीं इसका पैसा इन्हीं बॉन्ड्स में लगता है। अगर यहाँ ब्याज दर ऊंची है तो आप भी राहत महसूस कर सकते हैं कि हाँ, जमा पर भी ब्याज अच्छा है और यहाँ भी ब्याज अच्छा है। लेकिन सर, इतने बड़े बॉन्ड ऑक्शन की जरूरत क्या थी बैंक को, एनबीएफसी?
शुभ, दो पहलू हैं। हाँ, दो पहलू, दो पहलू हैं। पहला तो हम HDFC की परिस्थिति को देखें कि HDFC का मर्जर होने वाला है HDFC बैंक में। उससे पहले HDFC एक हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है, तो उसे उन फंड्स की ज़रूरत थी क्योंकि बैंक होने के बाद उसे इस तरह से बॉन्ड बोरोइंग की छूट नहीं मिलेगी और इसलिए वो उतना रिजर्व लेकर आगे जाना चाहती जिससे वो आगे बोरोइंग कर सके। हमें पता है कि भारत में इस समय जो जमा की दर है वो केवल ग्यारह फीसदी है, कर्ज बढ़ने की दर सत्रह फीसदी है, तो बाकी भी बैंक परेशान है। पर दूसरी महत्वपूर्ण बात जो यहाँ से दूर के समय चीज़ों के लिए परखना है, अब HDFC बैंक के 10 साल के बॉन्ड की इंटरेस्ट रेट को चौंकाने वाली है। आठ फीसदी की बारोइंग, आठ फीसदी की दर पर HDFC बैंक ने बारोइंग की है पच्चीस हज़ार करोड़ की। ये कई सारे भविष्य के संकेत के, की तरफ जाने के संकेत देती। अगर कोई बैंक आठ फीसदी पर बाजार से ब्याज कर्ज उठा रहा है 10 साल के लिए, तो वो शायद ये महसूस कर रहा है या मान रहा है कि अगले चार पाँच साल तक ब्याज दरें ऊंची रहेंगी, तभी वो इस बॉन्ड की सर्विसिंग कर पाएगा जिन जिन निवेशकों ने इसे इसमें निवेश किया है। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि आ, इस बारोइंग के साथ, इस तरीके के बॉन्ड बारोइंग के साथ बाजार में हाई इंटरेस्ट रेट में निवेश करने की, बैंकों के और कंपनियों के हाई इंटरेस्ट रेट बॉन्ड्स में निवेश करने की प्रक्रिया भी बढ़ेगी। अब ये अपने आप में रिजर्व बैंक के लिए आने वाले समय में चुनौती होगी कि जब ब्याज दरें घटना शुरू होंगी और और, और गिरावट आएगी तब इन बैंकों को इन बॉन्ड्स पे डेट सर्विसिंग की चुनौती झेलनी पड़ेगी। लेकिन बाजार में एक, एक सेंटिमेंट सा दिख रहा है ब्याज दरें ऊंची रहने का कुछ समय तक।
सर, आज एक खबर और थी कि बैंकिंग सिस्टम में जो लिक्विडिटी है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, तीन साल पहले जितनी थी उससे काफ़ी कम है और बैंकों में भी जमा के लिए होड़ मची हुई है। ये क्या संकेत देती है? क्या ये संकेत माना जाए कि ऊंची ब्याज दर में, महंगे कर्ज में हमें लंबे समय तक तपना है?
तीन पहलू तो आप देख सकते हैं। एक हमने देखा कि देश के सबसे बड़े बैंक ने पच्चीस हजार करोड़ का बॉन्ड उठाया लगभग आठ परसेंट के ब्याज पर। सरकार का, सरकार भी जिस बॉन्ड पर, जो अपने बॉन्ड पर ब्याज दर दे रही उससे भी ये ज़्यादा है। सरकार की भी ब्याज दर सात, सात फीसदी, सात दशमलव तीन चार फीसदी के आसपास है। दूसरी चीज़ है कि बैंकों ने अभी रेपो रेट में पूरी बढ़ोतरी को डिपॉजिट के साइड में पासानी नहीं किया है। करीब करीब ढाई सौ बेसिस पॉइंट की, टू पॉइंट फाइव परसेंट की या दो सौ 50 बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी अभी बची हुई है। यानी बैंक इस बात की तैयारी में है कि जैसे जैसे अगर डिपॉजिट्स की कमी पड़ती है तो वो ब्याज दरों में बढ़ोतरी करेंगे। हाल फिलहाल के महीनों में आपने देखा है कि शॉर्ट टर्म डिपॉजिट्स पर, चाहे वो फिक्स डिपॉजिट हो, हो उनमें उनमें बैंकों ने अपनी ब्याज दरों में तेज बढ़ोतरी की है। उसकी वजह यह है कि उन्होंने बताया कि सत्रह परसेंट की क्रेडिट ग्रोथ रेट है, ग्यारह परसेंट की डिपॉजिट ग्रोथ रेट है। बाजार में तरलता का संकट दिख रहा है। बैंक डिपॉजिटर्स के तौर पर बैंक डिपॉजिटर्स से अधिकतम पूंजी लेने की कोशिश कर रहे हैं। उसकी वजह यह है क्योंकि अभी भी डिपॉजिट पर दिया जाने वाला इंटरेस्ट इन बॉन्ड्स पर मिलने वाले इंटरेस्ट से कम है, तो अभी भी उनके पास वो एडवांटेज है।
बनता है,
सरकार सात सात फीसदी सवा सात फीसदी पर कर्ज उठा रही है, HDFC जैसे लोग आठ फीसदी पर कर्ज उठा रहे हैं, जबकि अगर आप मान लीजिए एक साल की ब्याज दर, एक साल की एफडी पर भी बैंक आपको सात फीसदी का भी, साढ़े छः फीसदी सात फीसदी का भी इंटरेस्ट देता है, तब भी बैंकों के पास एक से डेढ़ परसेंट का आर्बिट्राज मार्जिन रहता है।
मार्जिन रहता है।
तो इसलिए जब तक ब्याज दरें तेजी से बढ़ती रहेंगी, बैंकों की कोशिश रहेगी कि वो तेजी से कर्ज से डिपॉजिट जुटा सकें। और दूसरी तरफ इस समय वो इस बात पे भी दबाव में है, आपके पास भी कॉल्स आ रहे होंगे, सबके पास भी कॉल्स आ रहे होंगे कि वो कर्ज की की रफ्तार भी बढ़ा सकें, क्योंकि इस समय जो कर्ज दिया जा रहा है वो महंगी दरों पर दिया जा रहा है और ये महंगी दरों का कर्ज आगे भले ही कर ब्याज दरें कम हो, लेकिन अभी तो महंगी दरों का कर्ज लंबे समय तक रहेगा। ये दिलचस्प घटनाक्रम हमें बाजार में दिखाई दे रहा है। तो दोनों तरफ से एक आ, से, से आरबीआई के लिए भी चुनौती और बैंकों के लिए भी चुनौती आने वाले समय में होगी कि इतने महंगे कर्ज को सस्टेन कैसे किया जाए जिन लोगों ने इसे ले रखा है।